स्पेशल क्लास इसीलिए रखी गई है। क्या रखी गई है? होली स्पेशल क्लास आपके लिए रखी गई है। क्यों? क्योंकि आज है होली का त्यौहार। तो आज होली के त्यौहार पे चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास। आप लोग उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे ढंग से होली खेले होंगे और बहुत सारी चीज़ें आपने इंजॉय की होंगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास और देखते हैं कि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। तो गुड इवनिंग बच्चों, चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास। देखते हैं कि आज हम लोग क्या पढ़ेंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे almond के बारे में। किसके बारे में? Almond के बारे में पढ़ेंगे। और almond आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बनते हैं। जैसे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस बनते हैं वो हम अभी डिस्कस करेंगे। पहले देखते हैं यहाँ पे कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है। कह रहा फैमिली क्या होती है? Almond की फैमिली है रोजेसी, और सब फैमिली भी होती है। वैसे तो सब फैमिली इंपॉर्टेंट नहीं होती है, लेकिन कभी-कभी एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो यहाँ से आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो कौन सी फैमिली है आपकी? इसकी है प्रूनोडी, प्रूनियोडी आपकी फैमिली होती है, सब फैमिली। और जीनस की बात करें तो जीनस है आपका प्रूनस, और स्पीसीज की बात करें तो एमाइगडेलस, यानी कि इसका जो साइंटिफिक नेम बना वो बना प्रूनस अमाइगडेलस। कौन सा? प्रूनस अमाइगडेलस। तो बच्चों यहाँ तक बात समझ में आई। चलिए अब आगे बात करते हैं बेसिक क्रोमोसोम नंबर की। तो कह रहा बेसिक क्रोमोसोम नंबर आठ होते हैं और सोमैटिक क्रोमोसोम नंबर आपके होते हैं सोलह, यानी कि जिनको आप कहते हैं टू एन। क्या कहते हैं? जिनको आप कहते हैं टू एन, वही होते हैं आपके सोमैटिक क्रोमोसोम नंबर, वो हैं आपके सोलह। बोलो बच्चों यहाँ तक बात समझ में आई। चलिए अगर बात समझ में आ गई तो बहुत अच्छी बात है। अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि आगे क्या है खास। चलिए आइए आगे देखते हैं। आगे बढ़े तो आगे ये है आपका फ्रूट almond. क्या है ये? आपका फ्रूट almond है। आप इसमें देख रहे होंगे कि ये ऊपर कैसा है। देखो जो हम लोग खाते हैं मोस्टली almond, वो इस फ्रूट के अंदर एक हार्ड सेल होती है, उस सेल के अंदर भी आपका फ्रूट होता है। क्या होता है? बाहर ये आपका इसका आउटर स्ट्रक्चर है, फिर इसके अंदर सीड होता है। तो हम लोग जो एक्चुअल में खाते हैं वो खाते हैं कर्नेल। क्या खाते हैं? वो हम लोग कर्नेल खाते हैं, यानी कि हम उसके क्या खाते हैं? सीड को खाते हैं। किसको? सीड को खाते हैं, सबसे इनर पार्ट को खाते हैं। ठीक है, कर्नेल को खाते हैं। ये आपका बाहर से ऐसे दिखता है फ्रूट, आगे हम दिखाएंगे कि अंदर से कैसे दिखता है। तो ये है आपका almond. तो अब चलते हैं आगे और आगे देखते हैं कि इसमें क्या चीज़ें खास हैं। तो चलिए बच्चे चला जाए आगे। ठीक है, चलो आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि क्या खास इसमें है, क्या खास इसमें है। चलिए देखते हैं कि आगे इसमें क्या खास है। आइए इंट्रोडक्शन की बात करें, किसकी इंट्रोडक्शन की अगर बात करें तो देखते हैं कि almond में क्या-क्या खास है। कह रहा है almond is an important temperate fruit. आपको मालूम है कि ये टेम्परेट फ्रूट क्रॉप है with wide spread popularity of for its kernel throughout the world. कह रहा है कि कर्नेल जो है यानी कि यानी कि जो हम लोग खाते हैं उसकी वजह से इसकी पॉपुलैरिटी सबसे ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि यही सबसे ज़्यादा खाया जाता है। क्या क्या आता है? कर्नेल ही आपका सबसे ज़्यादा खाया जाता है। बोलो बच्चों यहाँ तक चीज़ें समझ में आई। कह रहा है it is a native to Central Asian mountain area. कह रहा है कि जो सेंट्रल एशिया के पर्वत हैं यानी कि जो सेंट्रल एशियन माउंटेन एरियाज है उसमें इसका उत्पत्ति स्थान माना जाता है। जैसे कौन सा आपका इंडिया हो गया, ईरान हो गया एंड आपका पाकिस्तान हो गया, यानी कि सेंट्रल एशिया के जो माउंटेन रीजन है वहाँ पे इसका उत्पत्ति स्थान माना जाता है। तो वही यहाँ पे कई कुछ कंट्रीज़ लिखी गई हैं। मैंने आपको पहले ही बताया है कि एक टॉपिक, एक क्रॉप के एक से ज़्यादा ओरिजिन्स हो सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि पर्टिकुलर कोई देश ही आपका उस क्रॉप का ओरिजिन हो। चलिए इतनी बात समझ में आई। अब चलते हैं आगे बच्चों और आगे देखते हैं कि आगे क्या है। इतनी बात आपके समझ में आई? चलिए नहीं समझ में आया तो कमेंट करो, अगर समझ में आ गई है तो बहुत अच्छी बात। कह रहा है apart from the raw consumption as an edible kernel of the drupe is it is also has industrial application as a major ingredient in many manufactural product. कह रहा है कि देखो एक तो आप इसको ऐसे ही एडिबल कर सकते हैं, यानी कि ऐसे ही इसको आप खा सकते हैं। क्या कर सकते हैं? ऐसे ही आप इसको खा सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि ये कैसा है, ड्रूप या स्टोन फ्रूट आपका है। क्या है? ड्रूप या स्टोन आपका है। क्या है? Almond कैसा है? ड्रूप है या स्टोन फ्रूट आपका होता है। क्या होता है? Almond आपका क्या है? Kernel of the drupe, drupe है आपका ये फ्रूट। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। The kernel are rich source of fat, 54% fat पाया जाता है इसमें, और प्रोटीन की बात करें तो 19% प्रोटीन पाया जाता है और मिनरल्स एंड विटामिन्स इसमें पाए जाते हैं। किसमें? बादाम में जो आपका फैट पाया जाता है वो आपका 54% आपका पाया जाता है। कितना? 54% आपका फैट पाया जाता है किसमें? कर्नेल में। ठीक है, इतनी बात आपके समझ में आई। चलिए इतनी बात अगर ठीक है तो आगे चलते हैं। अब देखते हैं क्या ये है आपका बादाम। एक्चुअल में आपको दिख रहा होगा ये है इसका बाहर का सेल, जिसको क्या बोलते हैं, जिसको सेल बोलते हैं, और ये है आपका कर्नेल जो हम लोग खाते हैं। क्या खाते हैं? जो हम लोग खाते हैं, यानी कि जो आपके कंजप्शन के पर्पज से इस्तेमाल किया जाता है। बोलो यहाँ तक बात समझ में आई बच्चे?
चलिए, अगर यहाँ तक बात समझ में आ गई तो अब आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि आगे क्या इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चे, चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है बात करते हैं वैरायटीज़ की। किसकी? वैरायटीज़ की बात करते हैं और देखते हैं कि कौन सी वैरायटी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि कुछ वैरायटी जो जम्मू कश्मीर रीजन में ग्रो कराई जाती हैं, कौन सी है आपकी? मखदूम है, प्रभात है, वारिस है, शालीमार है और अफ़गानिस्तान सीडलिंग है, आई एक्सएल है और आपकी मर्सीड है, मर्सीड के साथ फिर नॉन पेरिल है। ठीक है, कौन सी? नॉन पेरियल आपकी। ये कुछ वैरायटीज़ हैं जो आपकी जम्मू कश्मीर रीजन में ग्रो कराई जाती हैं। बोलो इतनी बात समझ में आई बच्चे? यहाँ तक कोई समस्या? चलिए, अगर नहीं समस्या है तो अब चलते हैं आगे और आगे बात करते हैं कि आगे कौन सी वैरायटी ग्रो करते हैं। बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की। किसकी? हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो कह रहा है हाई एंड मिड हिल्स, यानी कि जो ऊंची पहाड़ी और मीडियम साइज़ की पहाड़ी हैं उन पे कौन कौन सी वैरायटी ग्रो कर, कराई जाती हैं, तो उन पे ग्रो कराई जाती हैं। एक आपकी है मर्सेड, दूसरी है नॉन पेरियल और आई एक्सएल। कौन सी? ये तीन वैरायटी हैं जो आपकी कहाँ पे आपकी ग्रो कराई जाती हैं हाई और मिड हिल्स पे। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए, अगर कोई डाउट है तो कमेंट करो, ठीक है, नहीं तो फिर चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि अब बात करते हैं वैली एरियाज, यानी कि जो घाटी वाले क्षेत्र हैं। घाटी समझते हो, दो पहाड़ जहाँ पे मिलते हैं नीचे, वो एरिया को घाटी कहते हैं। तो कह रहा घाटी एरिया की बात करते हैं, वहाँ पे देखते हैं। तो कह रहा घाटी एरिया में आपकी ड्रेक, काथा और पीयरलेस, नी प्लस अल्ट्रा, ये आपकी घाटी वाले क्षेत्र में उगाई जाती हैं। ठीक है, थोड़े अजीब नाम है इसके क्योंकि इसकी वैरायटियाँ थोड़ी सी अजीब हैं और आपको ये ध्यान रखनी है। उसके बाद कह रहा है ड्राई टेम्परेट जोन, यानी कि वो क्षेत्र जो शुष्क है और टेम्परेट रीजन में आता है। कौन सा? <coughs> वो क्षेत्र जो शुष्क है और कहाँ पे आता है आपका? ड्राई टेम्परेट जोन में आता है। तो उस ड्राई टेम्परेट जोन में जो वैरायटी ग्रो करती हैं उन वैरायटी को यहाँ पे ग्रो कराते हैं। ठीक है, देखते हैं कौन कौन सी है। पहली तो है आपकी नी प्लस, उसके बाद है आपकी अल्ट्रा, उसके बाद टेक्सास और आई एक्सएल। ये वैरायटीज़ जो हैं ये आपकी कहाँ पे, ये आपकी ड्राई टेम्परेट जोन पे ग्रो करती हैं। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए अब बात करते हैं क्लाइमेट की। किसकी? क्लाइमेट की बात करते हैं। तो कह रहा है कि among the various climate factor cool climate during winter. कह रहा सर्दी के समय कैसी क्लाइमेट चाहिए? सर्दी के समय cool climate play a important role in flowering and regular sprouting in spring. कह रहा है कि अगर कूल क्लाइमेट है विंटर में तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसमें? आपकी फ्लावरिंग में। किसमें? आपकी फ्लावरिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ठीक है, कह रहा है the chilling requirement for the normal bud sprouting depend on the cultivars and are relatively low, ranging from 200 to 700 hours below 7.2 degree centigrade. कह रहा है कि 7 डिग्री सेंटीग्रेड से कम टेम्परेचर चाहिए लगभग 700 घंटे के लिए। कितना? 700 घंटे के लिए चाहिए। कितना टेम्परेचर आपका? दो रिलेटिव टेम्परेचर आपका चाहिए 7 डिग्री सेंटीग्रेड से कम और कम से कम 700 घंटे के लिए चाहिए। कितना? कम से कम 700 घंटे के लिए आपको चाहिए। ठीक है, जो कि सफिशिएंट है किसके लिए? जो कि सफिशिएंट है आपके किसके लिए? सफिशिएंट है बच्चे किसके लिए? आपकी कल्टीवेशन के लिए, यानी कि almond की कल्टीवेशन के लिए। ठीक है, चलिए यहाँ तक कोई समस्या नहीं। अब आगे चलते हैं, बात करते हैं सॉइल की। किसकी बात करते हैं? सॉइल की बात करते हैं। तो कह रहा almond can be grown on all type of soil but well drained loamy soil. कह रहा कैसी? लोमी सॉइल। जो लोमी सॉइल है सबसे बढ़िया होती है और पीएच 5.5 to 6.8 is good enough for the cultivation of almond. ठीक है, are the most suitable for its cultivation. कह रहा है कि 5.5 से 6.8 जो है वो आपका सुटेबल है किसके लिए? कल्टीवेशन के लिए, यानी कि सॉइल की कल्टीवेशन के लिए आपका सुटेबल है। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर है बच्चे? किसी को कोई समस्या? किसी को कोई समस्या बच्चे? चलिए, अगर कोई समस्या नहीं है तो आगे शुरू किया जाए। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं, आगे देखते हैं कि अब क्या इंपॉर्टेंट है। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत? चलिए, अगर किसी को कोई दिक्कत नहीं है, इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई। क्लाइमेट आपको मालूम है कि ये टेम्परेट रीजन का फ्रूट है और सॉइल आपको पता है कि ये लोमी सॉइल है। लोमी सॉइल में ये सबसे बढ़िया ग्रो करता है और लोमी सॉइल सबसे परफेक्ट होती है किसकी कल्टीवेशन के लिए? सबसे परफेक्ट है इसकी कल्टीवेशन के लिए। चलिए, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे। चलिए आगे चलते हैं, अब बात करते हैं किसकी? रूट स्टॉक की। किसकी बात करते हैं? रूट स्टॉक की बात करते हैं। तो कह रहा है कि कौन से रूट स्टॉक हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, देखते हैं। अच्छा, रूट स्टॉक की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि देखो बच्चे, जब हम प्रपोगेशन करेंगे, क्या करेंगे? जब हम प्रपोगेशन करेंगे तो हमें प्रपोगेशन के लिए कुछ ना कुछ रूट स्टॉक चाहिए होते हैं। तो इसमें देखो क्या लिखा है, कह रहा in India seedlings of bitter almond, wild peach and bammy बहमी एक रूट स्टॉक है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका होता है। तो बहमी कौन सा है? प्रूनस मायरा। आप इसका नाम याद रखेंगे, किसका? प्रूनस मायरा आपका सबसे इम्पॉर्टेंट रूट स्टॉक है जिसको बहमी कहते हैं। आप इसका ध्यान रखेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं और ये पूछता है कि प्रूनस बहमी ए, माफ़ करना, करा बहमी का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या होता है और किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो कह रहा बिटर almond, यानी कि वो जो जिनका एडिबल कंजप्शन नहीं होता है, बिटर होते हैं टेस्ट में, उनको as a root stock use कर लेते हैं। वाइल्ड पीचेस को कर लेते हैं और बहमी को यानी कि प्रूनस मायरा को भी हम as a root stock use कर लेते हैं। कहाँ पे? इंडिया में। ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हैं। चलिए, अगर ये भी क्लियर है तो अब आगे बात करते हैं किसकी, आगे बात करते हैं, कह रहा in winter climate and irrigated areas peach seedling are used. कह रहा है कहाँ पे? जहाँ पे विंटर क्लाइमेट है। कैसी? जहाँ पे सर्दी वाली क्लाइमेट है, यानी कि विंटर क्लाइमेट है और इरिगेटेड एरियाज हैं, यानी कि वहाँ पे वाटर सोर्सेज हैं, वाटर की उपलब्धता है, तो वहाँ पे हम लोग किसको, वहाँ पे हम लोग पीच को इस्तेमाल कर लेते हैं एज ए रूट स्टॉक। किसको? पीच को इस्तेमाल कर लेते हैं एज ए रूट स्टॉक। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि सर हम पीच को क्यों कर रहे हैं इस्तेमाल, या almond को, almond में पीच को क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। तो देखो बच्चे, मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था कि जो पीच आपका है या जो आपका almond है, ये सब एक ही किसके हैं, एक ही फैमिली के प्लांट हैं, और जो इनका जीनस है वो सबका जीनस क्या है, प्रूनस है, यानी कि इनके जो जीनस हैं वो भी क्या है, वो भी आपके सेम है। क्या है? वो भी आपके सेम है। दूसरी बात, जब जीनस सेम होते हैं तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होती है, आप आराम से एक दूसरे में इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि वो एडजस्ट कर लें वहाँ पे। चलिए, उसके बाद कह रहा है क्लोनल रूट स्टॉक की बात कर रहा है। ये तो सीडलिंग रूट स्टॉक है, कैसे, जो सीड से तैयार होते हैं। अब बात कर रहा है क्लोनल रूट स्टॉक की, किसकी? क्लोनल रूट स्टॉक की बात कर रहा है। तो कह रहा है clonal root stock G F six double seven, G F double five seven, उसके बाद मेरियाना टू सिक्स टू फोर और Myrobalan twenty thirty two and Mariana Mariana G F eight oblique one are being used over world wide. देखो इसमें कुछ नंबरिंग ज़्यादा है, वैसे नॉर्मली जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो आपसे सीधे पूछेगा मायरोबलन, क्या मायरोबलन रूट स्टॉक जो है वो किस में इस्तेमाल होता है, क्या मायरोबलन जो रूट स्टॉक है वो किस में इस्तेमाल होता है, तो आप बताएंगे कि वो almond में इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। ये जीएफ वो जीएफ ना समझ लेना बच्चों, क्या आप लोगों का दिमाग कुछ ज़्यादा चलता है जिसकी वजह से इसको उस जीएफ से ना कंपेरिजन करें, ना वहाँ दिमाग लेके जाएं। ये जीएफ सिर्फ नम, नाम है, ठीक है, जो आप किस में इस्तेमाल करते हैं, हाँ इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि ये जीएफ जो है वो किसका रूट स्टॉक है, एक रूट स्टॉक है आपका बादाम का या almond का, ठीक है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं? किसी को कोई समस्या बच्चे? अगर किसी को कोई समस्या है तो कमेंट करो, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि किसी को कोई समस्या है या नहीं। अगर नहीं है तो चलो आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि आगे अब क्या खास होने वाला है, ठीक है, क्या आगे क्या खास होने वाला है। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं किसकी, प्रोपोगेशन की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? प्रोपोगेशन की बात करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, किसमें, प्रोपोगेशन में, ठीक है। चलिए तो देखो बच्चे, आपको मालूम है कि प्रोपोगेशन में क्या है, कह रहा pencil thickness seedlings are grafted with tongue grafting method. Tongue grafting आपको मालूम है क्या? टंग ग्राफ्टिंग आपको मालूम है कि टंग ग्राफ्टिंग मेथड का इस्तेमाल करते हैं। किसका? टंग ग्राफ्टिंग मेथड का इस्तेमाल करते हैं किसके प्रोपोगेशन के लिए? Almond के प्रोपोगेशन के लिए टंग ग्राफ्टिंग का इस्तेमाल करते हैं। किसका? टंग ग्राफ्टिंग का इस्तेमाल करते हैं almond के प्रोपोगेशन के लिए, ठीक है। और अगर सुटेबल टाइम की बात की जाए, किसकी? <coughs> अगर सुटेबल टाइम की बात की जाए तो जो सुटेबल टाइम है वो क्या होता है? सबसे परफेक्ट समय क्या होता है बच्चे? सबसे परफेक्ट समय आपका होता है कि आपका जो परफेक्ट टाइम है वो फरवरी, मार्च एंड अगर बड और budded with T method in the May. अगर आप टंग ग्राफ्टिंग कर रहे हैं, कौन सा? अगर आप टंग ग्राफ्टिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसके लिए सबसे बढ़िया मेथड है आपका फरवरी मार्च। कौन सा? फरवरी मार्च, ठीक है। और अगर आप टी बडिंग मेथड यानी कि टी बडिंग मेथड का इस्तेमाल कर रहे हैं, किसका? टी मेथड का आप अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे बढ़िया मेथड टाइम है आपका मई का। किसका? मई का। सबसे बढ़िया टाइम है आपका मई का। फरवरी, मार्च और मई का जो टाइम है वो सबसे परफेक्ट टाइम आपका होता है। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? कोई समस्या? अगर कोई समस्या नहीं है तो आगे चलते हैं, ठीक है ना सारी चीज़ें बच्चे? चलिए, कोई समस्या नहीं।
आज आप लोग खूब होली ज़बरदस्त खेले होगे। क्या होली आप लोग खूब ज़बरदस्त खेले होगे? होली का त्यौहार है ना। ठीक है, चलिए कौन कौन होली खेला है अच्छे से? चलिए आगे चलते हैं। अब आगे देखते हैं कि आगे क्या है। आगे बात करेंगे प्लांटिंग की। प्रोपोगेशन कर लिया, रूट स्टॉक देख लिए कि कौन सा रूट स्टॉक इस्तेमाल करना है, प्रोपोगेशन कैसे करना है। अब चलते हैं आगे और आगे देखते हैं कि अब प्लांटिंग कैसे की जाए। क्या कि अब प्लांटिंग कैसे की जाए, प्लांटिंग किस मेथड से की जाए, तो चलिए देख लेते हैं प्लांटिंग का। कह रहा one year old grafted और budded plants having good growth and well developed root system. कह रहा एक साल पुराने, कितने? एक साल पुराने वन ईयर ओल्ड जो प्लांट्स हैं आपके, चाहे वो आपने टी बडिंग मेथड से ग्राफ्ट बड किए हो या आपने टंग ग्राफ्टिंग की हो, वो सारे प्लांट्स, क्योंकि एक साल का जो प्लांट होगा उसका अपना खुद का रूट सिस्टम काफ़ी डेवलप होगा। क्या होगा? उसका अपना खुद का रूट सिस्टम काफ़ी डेवलप होगा और उसको ट्रांसप्लांटिंग के लिए यूज़ करते हैं, सबसे बढ़िया रहता है। क्या रहता है? उसको यूज़ करते हैं, सबसे बढ़िया मेथड रहता है आपका ट्रांसप्लांटिंग के लिए। ठीक है, चलिए अब कह रहा है कि well developed root system are planted in a square contour और टेरेस सिस्टम। कह रहा कि इन तीन मेथड से, किससे? स्क्वायर से, ठीक है, कंटूर से और आपका टेरेस सिस्टम से। किससे? टेरेस सिस्टम से आप इसको लगा सकते हैं। किससे? कंटूर से, टेरेस से और आपका स्क्वायर सिस्टम से आप लगा सकते हैं। किसको लगाना है तो आपको मालूम है कि वन ईयर ओल्ड ग्राफ्टेड और बडेड प्लांट्स को लगाना है। क्यों? क्योंकि इसका जो रूट सिस्टम है वो बहुत अच्छे से डेवलप हो चुका होता है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक कोई समस्या? चलिए अब कह रहा है कि जो स्पेसिंग रखते हैं वो आपकी पाँच गुणा पाँच मीटर रखते हैं, depending upon the root stock and soil fertility. कह रहा है कि अब आप इसमें कौन सा रूट स्टेक रूट स्टॉक इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या कौन सा आप रूट स्टॉक इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि जिस हिसाब का रूट स्टॉक होगा उसके हिसाब से इसकी जो स्पेसिंग है वो बढ़ घट भी सकती है। कैसे कि मान लो अगर आपका कोई रूट स्टॉक विगरस है, क्या है, विगरस है, अगर बड़ा रूट स्टॉक है तो आपकी स्पेसिंग बढ़ जाएगी, यानी कि इंक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी? स्पेसिंग आपकी इंक्रीज हो जाएगी। और अगर आप क्या करते हैं, और अगर आप रूट स्टॉक कोई ड्वार्फ लेते हैं तो आपकी स्पेसिंग क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी कि स्पेसिंग और कम हो जाएगी, पाँच मीटर से और भी कम आपकी स्पेसिंग हो जाएगी। हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी बच्चे? चलिए अगर हो जाएगी तो बहुत अच्छी बात है। अब आगे चलते हैं। कह रहा है कि पाँच गुणा पाँच metre is depending upon the root stock and soil fertility.
ठीक है। सॉइल फर्टिलिटी, अगर आपकी सॉइल फर्टाइल है, चीज़ें अच्छी हैं, तो उसके हिसाब से भी स्पेसिंग आपकी क्या होगी, वो आपकी बदल जाएगी, ठीक है। <coughs> इतनी चीज़ें क्लियर है बच्चे। तो प्लांटिंग आपको क्या करना है, one year root, one year old root stock का आपको इस्तेमाल करना है, जिससे क्या होता है कि सबसे अच्छा है उसका जो रूट सिस्टम है वो वेल डेवलप्ड होगा। जब रूट सिस्टम वेल डेवलप्ड होगा तो प्लांट्स की स्टेबिलिटी के चांसेस क्या होते हैं, प्लांट्स की स्टेबिलिटी के चांसेस बहुत होते हैं, यानी कि प्लांट्स अच्छे से क्या होगा, स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। मोर्टेलिटी परसेंट जो है वो आपका कम होगा, क्या होगा, मोर्टेलिटी परसेंटेज कम होगा, तो इस वजह से आपका प्लांट जो है वो सर्वाइव अच्छे से करेगा। तो चीज़ें क्लियर हैं। उसके बाद कह रहा है the planting should be done in December to January. कह रहा है कि जो प्लांटिंग करेंगे, कह रहा है जो इसकी प्लांटिंग करेंगे वो प्लांटिंग आपकी दिसंबर और जनवरी के महीने में करेंगे। कब करेंगे? दिसंबर और जनवरी के महीने में प्लांटिंग करेंगे, क्योंकि सबसे बढ़िया टाइम होता है प्लांटिंग का। उस टाइम पे पौधा डॉर्मेंसी से बाहर आता है और उसके बाद वो वहाँ पे जब ग्रो करता है तो आराम से ग्रो करता है और उसके बाद उसको काफ़ी लंबा समय मिल जाता है दोबारा डॉर्मेंसी में जाने के लिए। यानी कि जब आप प्लांट्स को लगाएंगे तो उसके नेक्स्ट सीज़न के बाद वो डॉर्मेंसी में जाएगा, यानी कि उस टाइम तक उसको एक काफ़ी अच्छा टाइम पीरियड मिल जाता है जिसमें वो आराम से ग्रो कर सकता है और काफ़ी अच्छे ढंग से अपनी ग्रोथ को डेवलप कर सकता है, रूट सिस्टम को भी डेवलप कर सकता है। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए अब आगे बात करते हैं हाई डेंसिटी प्लांटिंग की। किसकी? हाई डेंसिटी प्लांटिंग की बात करते हैं कि अगर हाई डेंसिटी प्लांटिंग करेंगे तो देखो इसमें हेजरो, टटूरा ट्रेलिस और मिडो, इनसे आप प्लांटिंग कर सकते हैं और ये आप इसमें इसको अपना सकते हैं। वैसे तो ये ज़्यादा इसमें पॉपुलर नहीं है हाई डेंसिटी प्लांटिंग, लेकिन फिर भी क्योंकि हाई डेंसिटी प्लांटिंग इसमें थोड़ी सी दिक्कत करती है, लेकिन आप चाहो तो अपना सकते हो। अब धीरे धीरे ये सिस्टम क्या कर रहा है, बढ़ रहा है, यानी कि अब इसको यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और बात करते हैं ट्रेनिंग और प्रूनिंग मेथड की। किसकी? वेरियस ट्रेनिंग और प्रूनिंग मेथड की बात करते हैं। तो ट्रेनिंग और प्रूनिंग मेथड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो ट्रेनिंग और प्रूनिंग मेथड क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो इसकी ट्रेनिंग की जाती है वो ओपन सेंटर सिस्टम से की जाती है। किससे? ओपन सेंटर सिस्टम से की जाती है। और ओपन सेंटर सिस्टम का मतलब है कि ये वाला जो प्लांट्स है, आपको मालूम है कि थोड़े दिन इसको क्या करते हैं, जो मेन एक्सेस है, क्या है, मेन एक्सिस है इसको कट कर देंगे और उसके बाद इसमें साइड वाली जो ब्रांचेस हैं उनको बढ़ाएंगे। क्या मेन एक्सिस को कट कर देंगे तो प्लांट्स कैसा हो जाएगा, प्लांट्स आपका डेवलप हो जाएगा कैसा, एक बाउल का शेप ले लेगा, यानी कि ऊपर वाला जो सेंट्रल एक्सिस है ये ओपन होता है, इसीलिए इसको ओपन सेंटर सिस्टम कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें जो ग्रोथ है वो लेटरल ब्रांचेस पे आती है, फ्रूट भी आपके लेटरल ब्रांचेस पर आते हैं और फ्रूट जो आपके आते हैं वो ओल्ड सीजन यानी कि ओल्ड सीजन ग्रोथ या स्पर पे, किस पे, ओल्ड सीजन ग्रोथ या स्पर पे फ्रूट आते हैं और स्पर पे जो जिसमें फ्रूट आते हैं तो उसमें प्रूनिंग की भी आवश्यकता होती है। लेकिन first initial two to three year यानी कि शुरुआत के दो से तीन साल उसमें उतनी प्रूनिंग की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों? क्योंकि जो स्पर इसमें डेवलप होते हैं, जिन स्पर पे फ्रूट आते हैं वो स्पर पाँच साल के लिए, किसने, फाइव ईयर के लिए प्रोडक्टिव होते हैं। कितने? फाइव ईयर के लिए प्रोडक्टिव होते हैं। इसका मतलब ये है कि वो पाँच साल तक, क्या वो पाँच साल तक बढ़िया से फ्रूटिंग करेंगे, उसके बाद फिर उनको प्रूनिंग की आवश्यकता पड़ेगी और जब पाँच साल के हो जाएंगे वो, तब उसके बाद उनको प्रूनिंग की आवश्यकता पड़ेगी, तब उसके बाद हम उसमें प्रूनिंग करना स्टार्ट करते हैं। यानी कि उसके बाद हमको क्या करना है, उसके बाद फिर हमें रेगुलर प्रूनिंग करनी है। अगर हमको फ्रूटिंग चाहिए तो हमको पुराने स्पर्श को हटाना पड़ेगा ताकि नए स्पर्श डेवलप हों। तो जो स्पर्श पाँच साल के हो जाते हैं यानी कि उसके बाद वो अनफर्टाइल या अनप्रोडक्टिव हो जाते हैं, तो उन स्पर्श को हमको हटाना होता है। क्या करना होता है, उनको हमको हटाना होता है। तो क्या होता है, उनको हटाने के लिए हमको प्रूनिंग करने की आवश्यकता पड़ती है। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? चलिए अगर यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं तो अब हम आगे बात करते हैं। कह रहा summer pruning is carried out two to three times in order to retain shoots for main branches and to eliminate unwanted branches and water sprouts. कह रहा समर प्रूनिंग करते हैं कब, दो से तीन बार, दो से तीन बार करते हैं। किसके लिए? जो अनवांटेड जो रिटेन शूट्स हैं उनको हटाने के लिए मेन ब्रांचेस से, यानी कि जो और अनप्रोडक्टिव फ्रूट्स हैं, वाटर स्प्राउट्स हैं, उनको भी हटाने के लिए हम इसमें प्रूनिंग करते हैं। उसके साथ साथ मैंने आपको बताया कि फ्रूट जो हैं वो स्पर पर आते हैं। किस पे आते हैं? स्पर पर आते हैं। तो स्पर पे जो फ्रूट आएंगे उनको भी आपको डेवलप कराने के लिए इन स्पर्स की प्रूनिंग करनी पड़ेगी। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि स्पर है क्या, तो स्पर मैंने आपको बताया है कि स्पर आपका वन ईयर ओल्ड शूट होता है, यानी कि लगभग आप जब देखेंगे तो आपको छोटी-छोटी ग्रोथ दिखेगी, उस पर आपको लीव्स नहीं दिखेंगी, सिर्फ छोटी ग्रोथ दिखेगी, उसी ग्रोथ पे आपकी फ्रूट आते हैं, उसी को स्पर कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पर उसी को कहते हैं और इसी स्पर पे फ्रूट डेवलप होते हैं।
ये इस पर आपके पाँच साल तक प्रोडक्टिव रहते हैं, फिर उसके बाद ये अनप्रोडक्टिव हो जाते हैं, यानी कि फिर ये प्रोडक्टिव नहीं रहते हैं। ठीक है, चलिए तो ये बात यहाँ तक थी। अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं, आगे देखते हैं कि अब क्या है। अब बात करते हैं किसकी, अब आ गया आपका हार्वेस्ट। अब हार्वेस्ट की बात करते हैं तो कह रहा है almond are ready for harvesting when they change from green to yellowish. कह रहा है कि जब मैंने आपको फ्रूट इमेज दिखाई थी, क्या जो मैंने आपको इमेज दिखाई थी और इसकी वो इमेज मैंने आपको दिखाई थी, ठीक है, कौन सी, ये वाली इमेज मैंने दिखाई थी। तो ये वाली इमेज में आप देख सकते हैं कि ये वाला जो फ्रूट है आपका, ये क्या है, ये ग्रीन है। कैसा है, ये ग्रीन है। और जैसे ही ये ग्रीन से किससे, ये ग्रीन है, ठीक है, और जैसे ही ग्रीन से ये येलो में टर्न होने लगेगा, किसमें, येलो में टर्न होने लगेगा। देखो आपको दिख रहा होगा कि इसके कलर में चेंजेस आ रहे हैं और ये देखो क्रैक्स भी आ गए हैं, ठीक है। तो जब ये ग्रीन से येलो में कन्वर्ट होने लगेगा तब आपको महसूस हो जाएगा, दिख समझ में आने लगेगा कि अब हमारा जो फ्रूट है वो क्या हो रहा है, वो हार्वेस्ट की तरफ बढ़ रहा है। किसकी तरफ, हार्वेस्ट की तरफ बढ़ रहा है। तो अब हम इसको क्या कर सकते हैं, अब हम इसको हार्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। क्या कर सकते हैं, अब हम इसको हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो देखते हैं कि अब हम हार्वेस्ट के लिए और क्या-क्या चीज़ें होती हैं। कह रहा येलोइश विद क्रैक्स और when splitting at, splitting at suture starts from pedicel end. कह रहा पेडिसिल एंड से, यानी कि पेडिसिल के अंतिम छोर से क्या होता है, क्रैक्स पड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। तो भी आपको ये एक शो करता है कि अब हमारा फ्रूट्स क्या हो रहा है, मैच्योर हो रहा है, यानी कि ये मैच्योरिटी इंडिकेट करता है। क्या करता है, ये मैच्योरिटी इंडिकेट करता है, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आई कैसे कि आपका फ्रूट ग्रीन कलर से येलो कलर में चेंज होने लगता है, तब आपकी मैच्योरिटी हो जाती है। उसके साथ साथ इसके जो पेडिसिल एंड है उस पेडिसिल एंड पे क्या आने लगते हैं, उस पेडिसिल एंड पे आपके क्रैक्स आने लगते हैं। उसके बाद कह रहा है कि for dry nuts the harvesting is done from August to October. कह रहा है कि अगर आपको नट चाहिए, यानी कि ड्राई नट्स चाहिए, तो आपको क्या हार्वेस्टिंग कब करनी है, तो आपको हार्वेस्टिंग अगस्त से लेके अक्टूबर तक करनी है। कब करनी है, अगस्त से लेकर अक्टूबर का जो महीना होता है वो सबसे अच्छा होता है किसके लिए, आपके हार्वेस्टिंग के लिए, ठीक है। आगे कह रहा है nuts are harvested by knocking the limbs with long wooden poles.
कह रहा है कि हार्वेस्ट करने के लिए क्या करते हैं, बड़े बड़े लट्ठों को लेके, लिम्स को लेके, विद लॉन्ग वुडन पोल्स, क्या करते हैं, लिम्स को यानी कि जो उसकी ब्रांचेस हैं उनको हिला देते हैं, जिससे क्या होता है, जो सारे नट्स हैं वो नीचे गिर जाते हैं। ठीक है, आगे कह रहा है the polythene sheet should be spread beneath to the tree prior to harvesting. कह रहा है कि हार्वेस्टिंग से पहले पेड़ के चारों तरफ या पेड़ के नीचे पॉलीथीन सीट्स को लगा देते हैं, जिससे क्या होता है कि वो सारे नट्स वहीं पे आके कलेक्ट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, वहीं पे आके कलेक्ट हो जाते हैं और आप आराम से इसको हार्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब चलते हैं आगे। ये थी आज की हमारी क्लास और आज है होली का त्यौहार, तो आप लोगों के लिए है एक खास ऑफ़र। जैसा कि आप देख रहे हैं लिखा है मेगा होली सेलिब्रेशन, यानी कि होली का सेलिब्रेशन चल रहा है। आप लोग खूब अच्छे से होली खेले भी होंगे, आज दिन भर आपने होली मनाई होगी, त्यौहार है आज होली का, तो आपने खूब रंग डाले होंगे। तो अब होली के उपलक्ष्य में adda247 परिवार ने आपके लिए खास ऑफ़र लॉन्च किया है कि ये खास ऑफ़र है आपका कि अगर आप कोई भी बैच परचेज़ करते हैं तो आप अगर कोड इस्तेमाल करते हैं वाई चार सौ तैंतालीस ए तो आपको मिलेगा अस्सी परसेंट का डिस्काउंट। कितना? अस्सी परसेंट का डिस्काउंट आपको मिलेगा। तो आप अगर आपको लगता है कि आपको ज़रूरत है तो आप परचेज़ कर सकते हैं, नहीं तो अगर आपको नहीं नीड है तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं कि आप इसको परचेज़ ही करें। ठीक है, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर, आपकी ज़रूरत के हिसाब से। तो बाकी बात करते हैं, ये है आपके वीडियो कोर्स। आपको लगता है आपको नीड है, अगर आप तैयारी कर रहे हैं, अपनी तैयारी को बूस्ट करना चाहते हैं तो आप परचेज़ कर सकते हैं, नहीं तो हम लोग तो यहाँ पर रोज़ मिलते हैं अपनी क्लास के साथ। तो कल फिर मुलाकात होगी इसी टाइम पे, इसी समय पे। तब तक के लिए जय हिंद। अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए। ठीक है बच्चों, तो मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए जय हिंद।